Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सेवेंथ स्टैंडर्ड का Geography का सेमेस्टर टू का Question Paper जो कि थर्टी मार्क्स के लिए है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे आपको दिया है A, complete the following sentences using appropriate options, और ये फोर मार्क्स के लिए फोर आपको दिए हुए हैं। जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट वन आपको दिया है if the axis of the earth were not tilt, तो इसके कितने ऑप्शन दिए हैं यहाँ पे आपको थ्री ऑप्शंस होंगे। जितने भी ऑप्शन है उसमें से आपको क्या करना होगा, जो अप्रोप्रिएट मीन्स करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपको आंसर लिखना है। तो देखिए नेक्स्ट वन आपको दिया है यहाँ पे in which of the following types of farming are the crops rotated, और यहाँ पे ऑप्शन आपको दिए हैं, इसमें से करेक्ट ऑप्शन जो रहेगा उसको आपको लिखना होगा। नेक्स्ट है third one, the apparent movement of the sun means that, और उसके भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेंगे। तो देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो, उसके बाद आप आपके बुक में सॉल्व कर सकते हो। फोर्थ वन है in India agriculture has developed because, यहाँ पे ऑप्शन दिए हैं, इसमें से करेक्ट लिखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर वन का बी दिया है आपको फिल इन द ब्लैंक्स, जो कि थ्री मार्क्स के लिए थ्री फिलअप्स आपको यहाँ पे दिए हुए हैं। तो इसको आपको रीड करना है अच्छे से और इनके आंसर लिखने हैं। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, इसमें भी ए वन आपको दिया है rewrite the following statements after correcting them. तो जो रॉन्ग स्टेटमेंट यहाँ पे दिए हैं उनको करेक्ट करके आपको लिखना है। दो स्टेटमेंट्स दिए हैं दो मार्क्स के लिए, रीड करने हैं, इसके आंसर आपको देने हैं। नेक्स्ट है question number three, answer in one sentence, जो कि थ्री मार्क्स के लिए थ्री क्वेश्चंस आपको दिए हैं। देखिए क्या क्या दिया है, what is soil erosion, one sentence में लिखना है। सेकेंड है what is equinox, third one है where do human settlement flourish. तो वन वन सेंटेंस में ही इसका आंसर आएगा, वन मार्क के लिए वन दिया है। नेक्स्ट है question number four, give reasons, जो कि सिक्स मार्क्स के लिए दिया है। दो दिए मीन्स कितना, एक के लिए आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, थ्री मार्क्स के, थ्री मार्क्स मिलने वाले हैं। तो गिव रीजंस यहाँ पे आपको दो दिए हैं सिक्स मार्क्स के लिए, एक होगा आपका थ्री मार्क्स के लिए। नेक्स्ट है question number five, differentiate between any two, three आपको दिए हैं, उसमें से आपको कोई भी दो लिखने हैं तो सिक्स मार्क्स के लिए आपको यहाँ पे दिया है। Nucleated settlements and scattered settlements, hamlet and village, commercial farming and plantation farming. तो इन तीनों में से दो आपको लिखने हैं जो कि सिक्स मार्क्स के लिए दिया हुआ है। नेक्स्ट है question number six, answer the following, any three लिखने हैं, यहाँ पे सिक्स मार्क्स के लिए दिए हैं, फोर आपको यहाँ पे दिए उसमें से थ्री लिखने हैं। तो आपको क्वेश्चंस रीड करने हैं, इनके अच्छे से आंसर लर्न करने हैं और फिर आपके बुक में सॉल्व करने हैं। तो देखिए एग्जाम में आपको अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। तो घर पे आपको क्या करना है, सबसे पहले तो स्क्रीनशॉट निकालो, उसके बाद सॉल्व करो Question Paper और अच्छे से लर्न करो।